हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Mishra ji technical YouTube channel में। दोस्तों आज है 26 सितंबर और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे 26 सितंबर 2020 के Current Affairs के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, पूरी वीडियो डिटेल में आपको समझाई गई है। आज बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आए हुए हैं तो आपको वीडियो केयरफुली देखना है। चलिए दोस्तों बात करते हैं लास्ट डे के क्वेश्चंस की। लास्ट डे का हमारा पहला क्वेश्चन था, भारत का पहला महिला व्यापार केंद्र कहाँ खोला गया? तो ये केरल में खोला जा रहा है। कोल इंडिया लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ है? तो कोल का कोलकाता में है हेडक्वार्टर। मैंने आपको याद कराया था महारत्न कंपनी वाली वीडियो में। इन दोनों क्वेश्चंस के बारे में जिन लोगों ने करेक्ट और डिटेल में आंसर किया था, ऐसे टॉप 15 लोगों के नाम मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं आज के दिन के पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने मोक्ष कलश योजना 2020 को मंजूरी दी? तो अभी हाल ही में दोस्तों राजस्थान राज्य सरकार ने मोक्ष कलश योजना 2020 को मंजूरी दी है। मंजूरी देने का क्या मतलब हुआ? मंजूरी देने का मतलब ये हुआ कि ये राजस्थान राज्य सड़क परिवहन निगम की योजना है और इसको राजस्थान के राज्य सरकार की मंजूरी मिल गई है। क्लियर? अब इस योजना के बारे में समझिए। इस योजना का मेन पर्पज़ यही होता है दोस्तों कि अगर कोई मृतक है, मृतक के परिवार वाले हैं, अगर वो अपने घर के सदस्य के जो मृतक है उसकी राख को हरिद्वार में ले जाना चाहते हैं गंगा में विसर्जन के लिए, तो फिर ऐसे दो सदस्यों को, उस परिवार के दो सदस्यों को फ्री में बस सर्विस, बस की यात्रा कराई जाएगी। ठीक है, फिर से समझिए, अगर कोई मृतक है उसके परिवार के दो सदस्य जो हैं उनको फ्री में उसकी मृतक की राख को गंगा में, हरिद्वार में गंगा में विसर्जन के लिए मुफ्त बस यात्रा कराई जाएगी। क्लियर? यही है ये योजना, मोक्ष कलश योजना 2020। अब राजस्थान आया है, राजस्थान से हम लोग रिवाइज करते हैं। दो पॉइंट अभी आया था बहुत ज़्यादा चर्चे में, एक इंदिरा रसोई योजना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये इंदिरा रसोई योजना काफ़ी ज़्यादा चर्चे में थी। ये भूखे लोगों को बहुत ही कम दर पर, किफ़ायती दर पर आठ रुपये में भोजन कराने के लिए थी ये योजना। अगला, एक अपने एमएसएमई इकोसिस्टम को मजबूत करने के लिए राजस्थान सरकार ने सिडबी के साथ समझौता किया था, इसको भी आपको याद रखना है। चलिए राजस्थान के बारे में स्टैटिक जानते हैं। राजस्थान देख लीजिए मैप में, ये रहा, भारत का सबसे बड़ा राज्य है क्षेत्रफल की दृष्टि से। जयपुर यानी पिंक सिटी है यहाँ की राजधानी। अशोक गहलोत जी कांग्रेस पार्टी से हैं यहाँ के चीफ मिनिस्टर। गवर्नर हैं कलराज मिश्रा जी। सरिस्का टाइगर विहार, रणथंभौर नेशनल पार्क और केवलादेव घाना पक्षी विहार, यह है राजस्थान में। राजस्थान हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस हैं इंद्रजीत मोहंती। कौन? इंद्रजीत मोहंती जी। राजस्थान अपना दोस्तों बॉर्डर शेयर करता है पंजाब से, हरियाणा से, उत्तर प्रदेश से, मध्य प्रदेश से और गुजरात से।
क्लियर? अच्छा, राजस्थान से आपको कुछ झीलों का नाम भी याद कराया गया था। राजस्थान में दोस्तों आप लोग देखेंगे, राजस्थान में राज वर्ड पकड़ेंगे तो राज से होता है राजसमंद, ठीक है, तो राजसमंद आपको बिल्कुल याद हो जाना चाहिए। राजस्थान की राजधानी होती है जयपुर, तो जयपुर से जयसमंद आपको याद हो जाना चाहिए। जयसमंद झील भी है राजस्थान में ही, ठीक है। इसके बाद राजस्थान में एक प्रसिद्ध पुष्कर मंदिर है दोस्तों ब्रह्मा जी का, और पुष्कर मंदिर से आपको पुष्कर झील का नाम याद रखना है। इसके साथ ही दोस्तों सांभर झील जो है वो खारे पानी की झील, वो भी राजस्थान में ही है। तो ये चार झीलों का नाम आपको बिल्कुल याद होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। अगला, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री ग्राम्य परिवहन अंचोड़ी योजना शुरू की गई? तो असम राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री ग्राम्य परिवहन अंचोड़ी योजना शुरू की है। ये योजना क्या है? इस योजना के तहत होगा ये दोस्तों कि ग्रामीण सेक्टर में वहाँ के गांवों को, असम के गांवों को कनेक्ट किया जाएगा। ये कनेक्टिविटी प्रोवाइड करने के लिए वहाँ पर लाइट मोटर व्हीकल सर्विसेज शुरू की जाएंगी। कैसे? लाइट मोटर व्हीकल सर्विसेज मतलब जैसे ई रिक्शा वगैरह हो गया, तो ई रिक्शा का वितरण किया जा रहा है। तो प्रत्येक गांव में एक ई रिक्शा बंटवाया जाएगा। इससे क्या होगा? इससे एक तो गांवों तक पहुंच भी आसानी से हो सकेगी, दूसरा फ़ायदा ये होगा कि गांवों में इसके थ्रू भी रोज़गार भी जनरेट हो सकेगा। असम राज्य सरकार की ये योजना है। असम से ही अभी एक और क्वेश्चन आया था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इसने स्वयं योजना को दोबारा से लॉन्च करने की घोषणा की है। इसकी प्रसिद्ध योजना थी स्वयं योजना, उसको ये दोबारा से लॉन्च कर रहा है। अच्छा, असम से ही एक विधानसभा में यहाँ पर एक बिल लाया गया था। असम विधानसभा ने मूर्ति विरासत की रक्षा, संरक्षण और उसकी पुनर्स्थापना के लिए एक विधेयक पारित किया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे भी याद रखिएगा। असम से जानते हैं हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट स्टैटिक पॉइंट। असम ये रहा मैप में आपको दिख रहा है। दिसपुर है यहाँ की राजधानी। सर्बानंद सोनोवाल जी यहाँ के हैं चीफ मिनिस्टर बीजेपी पार्टी से। प्रोफेसर जगदीश मुखी यहाँ के हैं करंट टाइम पर गवर्नर। काजीरंगा नेशनल पार्क और मानस वन्य जीव अभ्यारण्य ये दोस्तों है असम में ही। काजीरंगा नेशनल पार्क दोस्तों फेमस है एक सींग वाले गैंडे के लिए, और एक सींग वाले गैंडे से याद आया क्वेश्चन, अभी विश्व गैंडा दिवस मनाया गया था। कब मनाया गया था कमेंट करके जल्दी से बताइए, अभी ज़्यादा दिन नहीं हुए, क्वेश्चन ऑफ द डे में भी आपसे पूछा गया था। असम के बारे में जानते हैं। असम देखिए मैप में ये रहा। ये दोस्तों भारत के उत्तर पूर्वोत्तर भारत के जितने भी राज्य हैं सभी से अपना बॉर्डर शेयर करता है, चाहे वो अरुणाचल प्रदेश हुआ, नागालैंड हुआ, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय, सबसे ये अपना बॉर्डर शेयर करता है, ठीक है। साथ ही साथ ये पश्चिम बंगाल से भी शेयर करता है बॉर्डर अपना। तो इन राज्यों को सेवन सिस्टर स्टेट कहा जाता है, ये भी हो सकता है पूछ लिया जाए आपसे। अच्छा, असम में ब्रह्मपुत्र नदी बहती है, ऐसे होकर के आती है ब्रह्मपुत्र नदी। तो ब्रह्मपुत्र नदी जब असम से होकर गुजरती है तो असम में आठ किलोमीटर चौड़ी हो जाती है। कितना? आठ किलोमीटर चौड़ी। और ये भारत की सबसे चौड़ी नदी हो जाती है ब्रह्मपुत्र नदी। अच्छा, ब्रह्मपुत्र नदी इतनी चौड़ी हो जाती है, यहीं बीच बीच में नदी द्वीप भी बन जाता है। और माजुली नदी द्वीप जो है, माजुली, वो माजुली नदी द्वीप दुनिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप है। याद रखिएगा, नदी द्वीप की बात हो रही है, नदी के बीच में जो द्वीप बनता है वो नदी द्वीप, बाकी जो समुद्र में बनता है उसे समुद्री द्वीप कहते हैं। तो दुनिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप है माजुली द्वीप, जो कि है असम में ब्रह्मपुत्र नदी पर बनता है, ठीक है। यहीं पर बोगीबेल ब्रिज भी बना है और सबसे बड़ा रेल रोड ब्रिज है भारत का। नेक्स्ट बात करते हैं अगला, ग्लोबल क्लाइमेट समिट 2020 की मेजबानी कौन करेगा? तो जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन यानी ग्लोबल क्लाइमेट समिट 2020 की मेजबानी यूनाइटेड किंगडम और यूनाइटेड नेशन ये दोनों मिल करके करने वाले हैं। यूके और यूएन ये दोनों मिल करके दोस्तों करने वाले हैं इस बार मेज़बानी। ये समिट दोस्तों 12 दिसंबर को होने वाली है, 12 दिसंबर को 2020 में ही इसी वर्ष होगा ये ग्लोबल क्लाइमेट समिट 2020। पेरिस जलवायु समझौते के पाँचवें वर्ष पर, उसके पाँचवीं वर्षगांठ पर यह आयोजन किया जा रहा है। तो इस समिट की मेज़बानी दोस्तों इनके द्वारा की जा रही है और अध्यक्षता किसके द्वारा की जाएगी? यूएनओ के महासचिव एंटोनियो गुटरेस और यूके के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन। यूएनओ के बारे में तो आप लोग जानते ही होंगे, 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी इसकी स्थापना यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन की, संयुक्त राष्ट्र संघ की, और न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर है। एंटोनियो गुटरेस जी इसके महासचिव हैं। बात करते हैं हम लोग यूके की। ये यूके क्या होता है? यूनाइटेड किंगडम। तो देखिएगा दोस्तों, मैप के जरिए समझते हैं तो ज़्यादा समझ में आएगा आपको। आप लोग यूरोपियन कॉन्टिनेंट में आएंगे तो यहाँ पर आपको इंग्लैंड मिलेगा, वेल्स मिलेगा, स्कॉटलैंड मिलेगा, आयरलैंड मिलेगा, ठीक है। अब देखिए इसी में अगर इंग्लैंड के साथ साथ स्कॉटलैंड को जोड़ दिया जाए और वेल्स को जोड़ दिया जाए तो ये तीन कंट्री मिल करके बन जाती हैं ग्रेट ब्रिटेन, ठीक है, ग्रेट ब्रिटेन बनाते हैं ये। अगर इसी में नॉर्थ आयरलैंड को भी जोड़ दिया जाए यानी उत्तरी आयरलैंड को भी जोड़ दिया जाए, तब ये का पूरा का पूरा एरिया जो पीला वाला है, येलो कलर वाला, वो कहलाएगा यूके। यानी कि यूके के अंतर्गत इंग्लैंड, वेल्स, स्कॉटलैंड और नॉर्थ आयरलैंड ये आते हैं। अब केवल और केवल आयरलैंड ये ग्रीन और येलो कलर का आपको दिख रहा है, ठीक है। अब ये सब कुछ अगर मिला दिया जाए तो ब्रिटिश आइसलेस हो जाता है, ठीक है। तो इसे आपको ध्यान रखना है। अच्छा दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है कि एवरी संडे महासंग्राम होता है क्विज का, Current Affairs का, और इस बार भी संडे अब कल है तो कल होना है 12 बजे। लेकिन मैं सोच रहा हूँ इस बार कि क्यों ना आप लोगों का स्टैटिक जीके का इस बार ले लिया जाए टेस्ट, क्योंकि एनटीपीसी वगैरह एग्जाम आने वाले हैं तो आप लोग स्टैटिक की भी तैयारी कर रहे हो। Current Affairs के तीन महासंग्राम क्विज आ चुके हैं, अगर आपने नहीं सॉल्व किया है तो जाकर के सॉल्व कर लीजिए। 300 क्वेश्चंस हो चुके हैं, 100-100 क्वेश्चंस के होते हैं। तो इस बार सोच रहा हूँ मैं स्टैटिक का ले लूँ टेस्ट, लेकिन तभी होगा जब आप लोग बताओगे कमेंट करके तब, क्योंकि आपकी ही मंजूरी ज़रूरी है। तो आप लोग कमेंट करके बताओ क्या स्टैटिक वाला लिया जाए या फिर Current Affairs का टेस्ट लिया जाए, क्योंकि मुझे क्वेश्चन सेलेक्ट करने होते हैं और आज क्वेश्चन सेलेक्ट होगा तो कल आपका टेस्ट होगा। कल 12 बजे आप लोग ऐप पर आइएगा, ऐप में जा कर के मॉक टेस्ट सेक्शन में जाइएगा और मॉक टेस्ट सेक्शन में आपको Current Affairs महासंग्राम का मिल जाएगा फोल्डर, उसी फोल्डर में जा कर के आपको सॉल्व करना है। तीन क्विज ऑलरेडी पड़ी हुई है लास्ट वन ईयर की हंड्रेड हंड्रेड क्वेश्चंस की, जा करके आप लोग फ्री में बिल्कुल सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं अगला, 5 अक्टूबर से आयोजित होने वाले रेज समिट 2020 की मेज़बानी कौन करेगा?
तो इसकी मेज़बानी दोस्तों नीति आयोग और इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय यानी ministry of electronic and information technology इसके द्वारा की जाएगी। दोनों मिलकर के इसका आयोजन करेंगे। ठीक है, पाँच अक्टूबर से ये शुरू हो रहा है, पाँच अक्टूबर से नौ अक्टूबर तक ये चलने वाला है। रेज समिट, रेज का फुल फॉर्म होता है, क्या होता है फुल फॉर्म? इसका फुल फॉर्म है responsible artificial intelligence for social empowerment 2020 summit. तो इस पर आयोजन किया जाना है। अब इस समिट के बारे में समझिए क्या होगा इसमें। ये एक दोस्तों ग्लोबल समिट होगी। इसमें health care, agriculture, education, smart mobility जैसे सेक्टर में कैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद ली जाए, कैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ किया जाए, इस पर चर्चा होगी। ओके, नीति आयोग आया है, इसके बारे में समझिए। नीति आयोग की स्थापना एक जनवरी 2015 को हुई। अध्यक्ष इसके प्रधानमंत्री होते हैं, तो पहले और वर्तमान में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं। उपाध्यक्ष राजीव कुमार जी और सीईओ हैं अमिताभ कांत। अगला है मोहम्मद हुसैन रोबल को कहाँ का नया प्रधानमंत्री बनाया गया? तो मोहम्मद हुसैन रोबल दोस्तों बन गए हैं सोमालिया के नए प्राइम मिनिस्टर। अभी हाल ही में वहाँ के संसद में वोटिंग हुई और इन्होंने जीत हासिल की और वहाँ के प्रेसिडेंट ने इनकी नियुक्ति कर दी है। प्रेसिडेंट कौन है? वो है मोहम्मद अब्दुल्लाही मोहम्मद। तो उन्होंने इनकी नियुक्ति की है। अब ये आए हैं हसन अली खैरे की जगह पर मोहम्मद हुसैन रोबल। क्लियर। सोमालिया है कहाँ पर? वर्ल्ड मैप में चलिए देख लेते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों ये रहा हमारा प्यारा भारत। यहाँ से हम लोग आएंगे अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में, तो आपको यहीं पर दिख जाएगा सोमालिया। ये रहा सोमालिया, ठीक है। अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में यहाँ पर आपको मिल जाएगा सोमालिया, ये अदन की खाड़ी के पास में, ठीक है, गल्फ ऑफ अदन आपको दिख रहा है। ये है सोमालिया। सोमालिया की राजधानी क्या होती है? इसकी राजधानी होती है दोस्तों मोगाडिशु। क्या? मोगाडिशु होती है इसकी राजधानी। और यहाँ के प्रेसिडेंट मोहम्मद अब्दुल्लाही मोहम्मद, जिनका नाम मैंने आपको बताया। मुद्रा होती है सोमाली सिलिंग, सोमाली सिलिंग है यहाँ की मुद्रा। अगला है, हाल ही में डीआरडीओ ने पृथ्वी टू मिसाइल का सफलतम परीक्षण किया, इस मिसाइल की रेंज क्या है? तो डीआरडीओ ने दोस्तों पृथ्वी टू मिसाइल का सक्सेसफुली टेस्टिंग किया है उड़ीसा में, उड़ीसा के चांदीपुर में इंटीग्रेटेड टेस्टिंग रेंज से। तो इसकी रेंज बतानी है आपको। ये इसकी रेंज है दोस्तों 350 किलोमीटर। ये न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल है जिसका सक्सेसफुली नाइट टेस्टिंग की गई, यानी रात्रि परीक्षण किया गया इस मिसाइल का, पृथ्वी टू मिसाइल का, ठीक है। पृथ्वी टू दोस्तों ये सरफेस टू सरफेस मिसाइल होती है, यानी सतह से सतह मार करने वाली मिसाइल होती है। तो ये वाली जो अभी सक्सेसफुली जिसकी टेस्टिंग की गई है, एक तो ये न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल है और दूसरा इसका रात्रि परीक्षण किया गया है, यानी रात में भी इस मिसाइल से अटैक किया जा सकेगा। किसने बनाया? डीआरडीओ ने, ठीक है। डीआरडीओ यानी defence research and development organisation. एक जनवरी उन्नीस सौ अट्ठावन को इसकी स्थापना हुई। जी सतीश रेड्डी जी इसके हेड हैं, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है।
कहाँ पर लॉन्चिंग की गई? चांदीपुर उड़ीसा में इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज से की गई है। अच्छा, अभी डीआरडीओ ने अभी जल्द ही में मैंने आपको बताया था कि अभ्यास ड्रोन का परीक्षण किया था। अभ्यास नाम का ड्रोन था, उसका सक्सेसफुली टेस्टिंग किया था डीआरडीओ ने। नेक्स्ट बात करते हैं अगला, हाल ही में किस कवि को ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों अक्कितम अच्युतन नंबूदरी जी को ज्ञानपीठ पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया है। ध्यान रखिएगा, वर्ष 2019 के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार इनको दिया गया है। एक्चुअली में ये नाम आपको सुना सुना लग रहा होगा, क्यों? क्योंकि ये नवंबर में ही अनाउंसमेंट हो गया था, नवंबर 2019 में, और मैंने कवर किया था और बाकायदे ई बुक वगैरह में आपको प्रोवाइड भी किया गया था। लेकिन इनको जब दिया जाना था तो कोविड नाइन्टीन के चलते कार्यक्रम टलता गया टलता गया और अब जा कर के इनको दिया जा रहा है, दिया गया 24 सितंबर को, ठीक है। तो 24 सितंबर को ज्ञानपीठ पुरस्कार 2019 से सम्मानित किए गए अक्कितम अच्युतन नंबूदरी जी। ये दोस्तों काफ़ी फेमस मलयालम कवि हैं, मलयालम साहित्य के लिए इनको मिला है और मलयालम के साहित्य के लिए ये ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले छठवें व्यक्ति बन गए हैं, ठीक है। इनके बारे में थोड़ा सा और बात की जाए तो 2017 में इन्हें 2017 में भारत का चौथा सबसे बड़ा नागरिक सम्मान यानी पद्मश्री दिया गया था। 1973 में साहित्य अकादमी अवार्ड भी पा चुके हैं। इन्हें मातृभूमि पुरस्कार भी दिया जा चुका है, कबीर सम्मान भी पा चुके हैं, केरल साहित्य सम्मान भी साहित्य अकादमी भी पा चुके हैं ये, ठीक है। तो इनको अब ज्ञानपीठ पुरस्कार भी दिया जा चुका है। इसके तहत क्या दिया गया है? इसके तहत दोस्तों 11 लाख रुपए की पुरस्कार राशि दी गई, कैश दिया गया और साथ ही साथ सरस्वती माता की एक कांस्य मूर्ति दी गई। ओके, चलिए अब हम लोग जानेंगे ज्ञानपीठ पुरस्कार के बारे में। यहाँ से दोस्तों बहुत क्वेश्चन बनते हैं, कोई भी एग्जाम हो, ज्ञानपीठ पुरस्कार सबसे बड़ा साहित्यिक पुरस्कार होता है, इसलिए यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। एक्चुअली में दोस्तों ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है दोस्तों, ये भारत के संविधान में आठवीं अनुसूची जो है, जिसमें 22 भाषाओं का उल्लेख किया गया है, ये इन 22 भाषाओं में से किसी भी भाषा के जो कोई लेखक होते हैं जो उत्कृष्ट प्रदर्शन करते हैं उन लोगों को दिया जाता है। लेकिन ध्यान रहे, आठवीं अनुसूची के इन्हीं 22 भाषाओं में से वो कवि या वो लेखक साहित्यकार होना चाहिए। अच्छा, ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना हुई 1961 में, लेकिन पहला पुरस्कार दोस्तों दिया गया 1965 में, 1965 में दिया गया पहली बार ये अवार्ड। किसको मिला? जी शंकर कुरूप जी को मिला। ये भी थे मलयालम कवि जी शंकर कुरूप जी भी, ठीक है। स्थापना हुई शांति प्रसाद जैन जी के द्वारा 1961 में, लेकिन पहला अवार्ड 1965 में दिया गया। अच्छा, हिंदी में सुमित्रा नंदन पंत जी को मिला था, इसे आपको याद रखना, ये भी पूछा जाता है किसके लिए मिला था। इनकी रचना थी चिदम्बरा, उसके लिए इनको 1968 में दिया गया था। प्रथम महिला पुरस्कार प्राप्तकर्ता थी आशा पूर्णा देवी जी। ओके दोस्तों, आज आप लोगों के लिए बहुत बड़ा सरप्राइज आ रहा है। अभी मैं इसका नाम नहीं बताऊंगा आपको, लेकिन बहुत बड़ा सरप्राइज़ है, यकीन मानिए आप सभी लोग इसकी डिमांड कर रहे थे काफ़ी दिनों से। तो आज आप लोग कहीं मत जाइएगा, आज तैयार रहिएगा, आज आप लोगों के लिए बहुत बड़ा सरप्राइज़ आने वाला है। अगर आप हमसे किसी भी प्लेटफॉर्म के थ्रू जुड़े हुए हैं तो आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा दिन भर में कभी भी। और हाँ, गेस करना चाहो तो गेस कर सकते हो कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट बात करते हैं, ऊर्जा दक्षता सेवा लिमिटेड EESL ने अपना नया प्रबंध निदेशक किसे बनाया? तो एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज लिमिटेड यानी EESL के नए प्रबंध निदेशक, नए मैनेजिंग डायरेक्टर बन गए हैं दोस्तों रजत सूद। कौन? रजत सूद जी को बनाया गया है नया मैनेजिंग डायरेक्टर। किनकी जगह पर आए हैं ये? ये आए हैं एस गोपाल की जगह पर। किसकी जगह पर? एस गोपाल की जगह पर। एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज लिमिटेड की ये अब नए प्रबंध निदेशक यानी मैनेजिंग डायरेक्टर होंगे। नेक्स्ट, हाल ही में एसर इंडिया ने अपना नया ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया? तो एसर इंडिया ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया सोनू सूद को। एक्टर सोनू सूद को एसर इंडिया ने अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। एसर कंपनी दोस्तों एक कंप्यूटर की कंपनी है, आपको पता है, पर्सनल कंप्यूटर की ये ब्रांड है और इसने इंडिया में अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया सोनू सूद को। क्लियर? नेक्स्ट बात करते हैं। अगला, हाल ही में इक्यावनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव यानी IFFI को स्थगित करने की घोषणा की गई। ये कहाँ पर आयोजित होना है? तो ये दोस्तों गोवा में आयोजित होना था, लेकिन इसको पोस्टपोन कर दिया गया है कोविड नाइन्टीन को देखते हुए। ये भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव था, इक्यावनवां इसका संस्करण था। कब आयोजित होना था? ये 20 से लेकर के 28 नवंबर तक इसी वर्ष आयोजित होना था, लेकिन अब इसे टाल दिया गया है। अब ये आयोजित होगा अगली साल 16 जनवरी से लेकर के 24 जनवरी के बीच में होगा आयोजित। ठीक है, 2021 में 16 जनवरी से 24 जनवरी के बीच में आयोजित होगा। इसे IFFI के नाम से भी जाना जाता है, यानी international film festival of India के नाम से जाना जाता है। गोवा में ये आयोजित होना था। क्लियर बिल्कुल। तो बस दोस्तों ये तो थे आज के दिन के टॉप टेन Current Affairs के क्वेश्चन। आई होप आप लोग को वीडियो पसंद आई होगी, काफ़ी कुछ जानकारियाँ मिली होंगी। वीडियो अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के पास, और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। निश्चित ही ये चैनल आपके लिए बहुत ही Helpful होने वाला है। चलिए दोस्तों बात करते हैं क्वेश्चन की। भारत की पहली महिला राफेल फाइटर शिवांगी सिंह इससे पहले कौन सा लड़ाकू विमान, कौन सा फाइटर प्लेन चलाती थी? अगला, महिला वैज्ञानिक अल्फ्रेड नोबेल ने निम्न में से किसकी खोज की थी? दोनों ही क्वेश्चन हैं इंपॉर्टेंट, दोनों के बारे में आपको जो पता हो डिटेल में आंसर कीजिएगा। अब आप इसकी वीडियो देख लिए हैं तो जाइए इसकी क्विज भी सॉल्व कर लीजिए mjt ऐप पर। mjt ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से जाकर के इंस्टॉल करेंगे आप लोग तो आपको थर्टी कॉइन्स भी मिल जाएंगे। तो जाइए mjt ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए। बात करते हैं उन लोगों के नाम की जो लोग कल की वीडियो में करेक्ट और डिटेल में आंसर किए थे। उनके नाम है उज्जवल सोनी, शुभम यादव, मनु पांडे, अमित चौधरी, अमृत कुमार, रमजान खान, रेखा बुनकर, सृष्टि मिश्रा, सोनू, रविशंकर, श्यामशेर कुमार, आंचल मिश्रा, श्रेया गुप्ता, सपना ठाकुर और साहिल चौधरी। इतने लोगों ने करेक्ट और डिटेल में आंसर किया है। आप लोग भी डिटेल में आंसर किया करो। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।